नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम हाल ही में समाप्त हुए एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट 2023 से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य आपकी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं उन सारे तथ्यों को हम डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको KV Guruji dot com के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जिस वर्ष हमारी भारतीय टीम ने पहली बार क्रिकेट वर्ल्ड कप का खिताब जीता था, उसी साल पहली बार एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन भी किया गया था और इस टूर्नामेंट का जो खिताब है वो हमारी भारतीय टीम ने ही जीता था। एशिया कप टूर्नामेंट की अगर हम लोग बात करते हैं तो जब इसकी शुरुआत हुई थी तो ये आपके एक दिवसीय फॉर्मेट में खेला जाता था, यानी कि यह जो टूर्नामेंट है उसके सारे मैच 50-50 ओवर के होते थे, लेकिन बाद में टी ट्वेंटी फॉर्मेट को भी इसमें शामिल कर लिया गया। तो आपको ध्यान रखना है कि वर्तमान में जो आपके एशिया कप टूर्नामेंट होते हैं वो एक दिवसीय यानी कि 50-50 ओवर और टी ट्वेंटी यानी कि 20-20 ओवर दोनों ही फॉर्मेट में खेले जाते हैं। पिछले साल जो एशिया कप टूर्नामेंट हुआ था वो आपके टी ट्वेंटी फॉर्मेट में था और इस साल जो एशिया कप खेला गया है वह आपके एक दिवसीय फॉर्मेट में खेला गया है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन प्रत्येक दो वर्षों के अंतराल पर किया जाता है। कितने? दो वर्षों के अंतराल पर इसका आयोजन किया जाता है। आयोजन करवाता कौन है? तो यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा, आईसीसी के द्वारा ये टूर्नामेंट आयोजित नहीं होता है, बल्कि जो हमारी एशियन क्रिकेट काउंसिल है जिसके अध्यक्ष इस समय महान बल्लेबाज जय शाह साहब हैं, उसी के द्वारा एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन प्रत्येक दो वर्षों के अंतराल पर किया जाता है। अब हम लोग एशिया कप 2023 से जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको यहाँ पर जानेंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इस साल का जो एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट है उसका आयोजन 30 अगस्त से लेकर के 17 सितंबर तक पाकिस्तान और श्रीलंका में संयुक्त रूप से किया गया। आप सभी को ये पता होना चाहिए कि 2023 का ये जो टूर्नामेंट है वो पाकिस्तान में आयोजित किया जाना था, लेकिन भारतीय टीम ने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया और इसी कारण से पाकिस्तान और श्रीलंका में संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया गया है। एशिया कप के इतिहास में ये पहला मौका है कि जब इस टूर्नामेंट को दो देशों में संयुक्त रूप से आयोजित किया गया। इस टूर्नामेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर हमारे एशिया के कुल छः देशों ने हिस्सा लिया। कौन-कौन से देश हैं? तो हमारा प्यारा भारत हो गया, उसके बाद में पाकिस्तान है, श्रीलंका है, फिर बांग्लादेश है, उसके बाद नेपाल है और आखिरी देश था अफगानिस्तान। तो ध्यान रखिएगा, इस साल नेपाल की टीम ने भी एशिया कप में हिस्सा लिया था। अगर हम लोग बात करते हैं टोटल खेले गए मुकाबलों की, तो इस साल एशिया कप में आपके तेरह मुकाबले खेले गए। आपको ये भी ध्यान रखना है कि शुरुआत में जो ये छः टीम थी इनको दो ग्रुप में बांटा गया था, तो ग्रुप ए और ग्रुप बी। ग्रुप ए में भारत, पाकिस्तान और नेपाल था। वहीं पर ग्रुप बी की बात करते हैं तो इसमें श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान था। तो शुरुआत में इनके बीच में मुकाबला होता है और उसके बाद में पहले ग्रुप की शीर्ष दो टीमें, दूसरे ग्रुप की जो शीर्ष दो टीमें हैं इनके बीच में सुपर फोर का मुकाबला होता है और यहाँ पर जो टीम शीर्ष पर होती है वो आपकी जाती है सीधे फाइनल में। तो ग्रुप ए से भारत पहुंचा था फाइनल में और ग्रुप बी से श्रीलंका पहुंचा था फाइनल में। अब बात करते हैं एशिया कप 2023 का जो फाइनल मुकाबला हुआ है, यहाँ से आपकी परीक्षाओं में जरूर प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए, एशिया कप 2023 का जो फाइनल मुकाबला है वो 17 सितंबर को भारत और श्रीलंका के बीच कोलंबो के आर प्रेमदासा स्टेडियम में खेला गया। तो ध्यान रखिएगा, श्रीलंका की जो कैपिटल है व्यावसायिक कोलंबो, वहां पर इसका आयोजन किया गया 17 सितंबर को। फाइनल मुकाबले की बात करें तो यह मुकाबला भी आपके वर्षा से प्रभावित रहा था, जिसके कारण लगभग आधे घंटे देरी से खेल की शुरुआत हुई। श्रीलंका की टीम ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। उसके बाद में श्रीलंका की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए अपने एक दिवसीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे न्यूनतम स्कोर पर हो जाती है ऑल आउट, यानी कि 50 रनों पर ये हो जाती है ऑल आउट। और भारतीय टीम ने यहाँ पर बिना कोई विकेट खोए इक्यावन रन बना करके मैच को जीत लिया। तो ध्यान रखिएगा, 50 रन पर ऑल आउट हुई थी और भारत ने 6.1 ओवर में यहाँ पर इक्यावन रन बना करके मैच को पूरे 10 विकेट से जीत लिया। अब हम बात करते हैं एशिया कप 2023 के अवार्ड की। तो आपको पहले ये ध्यान रखना है कि भारत ने आठवीं बार एशिया कप टूर्नामेंट का खिताब जीता है, यानी कि इससे पहले सात बार भारत एशिया कप टूर्नामेंट के खिताब को जीत चुकी थी।
भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज ने सात ओवर में 21 रन दे करके छः विकेट प्राप्त किए थे और इसीलिए इनको मैन ऑफ the match के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो आपने मैच देखा भी होगा, मोहम्मद सिराज ने सात ओवर में 21 रन दे करके टोटल छः विकेट प्राप्त किए थे और इसीलिए इनको यहाँ पर मैन ऑफ the match चुना गया। वहीं पर भारतीय स्पिन गेंदबाज कुलदीप यादव ने टूर्नामेंट में टोटल नौ विकेट लिए थे और इसीलिए इनको यहाँ पर मैन ऑफ the series चुना गया। मैन ऑफ the match आपके रहे हैं मोहम्मद सिराज और मैन ऑफ the series रहे हैं कुलदीप यादव। तो ये आप कुलदीप यादव को देख सकते हैं। वहीं पर अगर हम लोग टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन की बात करते हैं तो हमारे भारतीय ओपनर शुभमन गिल ने इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा 302 रन बनाए हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा विकेट की बात करते हैं तो श्रीलंका के तेज गेंदबाज हैं जिनका नाम है मथीस पथिराना, जो कि कुछ मलिंगा की तरह गेंदबाजी करते हैं। इन्होंने इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा 11 विकेट लिए हैं। अब ये जो फाइनल मुकाबला हुआ है इसमें कई सारे रिकॉर्ड भी बने हैं, तो आइए जल्दी से उन रिकॉर्ड के बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहला रिकॉर्ड आपको ये ध्यान रखना है कि भारतीय टीम ने बची हुई गेंद के हिसाब से एक दिवसीय क्रिकेट में सबसे बड़ी जीत को यहाँ पर दर्ज किया है। यानी कि भारत ने इस मुकाबले को 6.1 ओवर में जीत लिया और इस प्रकार से यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो ये भारत की बची हुई गेंद के हिसाब से सबसे बड़ी जीत है। इससे पहले 2001 में केन्या के खिलाफ भारत ने 231 गेंद शेष रहते हुए मैच में जीत हासिल की थी। तो ध्यान रखिएगा, बची हुई गेंद के हिसाब से ये भारत की सबसे बड़ी जीत है। श्रीलंका की टीम भारत के खिलाफ 50 रन पर आउट हुई है, जो कि भारत के खिलाफ एक दिवसीय मैच में किसी भी टीम का न्यूनतम स्कोर है। इससे पहले हमारे देश भारत ने 2014 में बांग्लादेश की टीम को अट्ठावन रनों पर ऑल आउट किया था। तो ये भी एक महत्वपूर्ण रिकॉर्ड है कि भारत के खिलाफ किसी भी टीम का एक दिवसीय क्रिकेट में यह न्यूनतम स्कोर है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं तो भारतीय गेंदबाज मोहम्मद सिराज ने श्रीलंका के पूर्व तेज गेंदबाज चमिंडा वास के रिकॉर्ड की बराबरी की। चमिंडा वास के बारे में आपको संभवतः पता ही होगा, जो भी थोड़े क्रिकेट के फैन होंगे। श्रीलंका के तेज गेंदबाज थे और एक बार इन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ नौ विकेट ले लिए थे एक ही मैच में, और उसी मैच के दौरान इन्होंने शुरुआती 16 गेंदों में ही पाँच विकेट लिए थे और मोहम्मद सिराज ने चमिंडा वास के इन्हीं 16 गेंदों पर पाँच विकेट के रिकॉर्ड की यहाँ पर बराबरी की है।
आपको ये भी ध्यान रखना है कि मोहम्मद सिराज एक ओवर में चार विकेट लेने वाले गेंदबाजों की सूची में भी शामिल हो गए हैं, यानी कि यह भी अपने आप में एक रिकॉर्ड है कि किसी गेंदबाज के द्वारा एक ओवर में चार विकेट ले लेना। आखिरी रिकॉर्ड आप लोग याद रखिएगा कि मोहम्मद सिराज श्रीलंका के अजंता मेंडिस के बाद सबसे कम गेंदों पर 50 विकेट लेने वाले दूसरे गेंदबाज बने हैं। अजंता मेंडिस जो कि श्रीलंका के स्पिन गेंदबाज थे पूर्व में, इन्होंने 800 कुछ गेंदों में 50 विकेट हासिल किए थे और मोहम्मद सिराज ने 1000 कुछ गेंदों में 50 विकेट हासिल किए हैं। तो इस प्रकार से 50 विकेट लेने वाले सबसे कम गेंदों में ये दूसरे गेंदबाज आपके बने हैं। तो इस प्रकार से हमने एशिया कप से जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण तथ्य थे उनको कवर कर लिया है। बाकी के जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे, तो KV GuruJi dot com से आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।